Students, subscribe and press the bell icon to never miss a video from two I I T Ians. बच्चों, Alternating Current के कॉन्सेप्ट वीडियो पाने के लिए ज्वाइन बटन पर क्लिक करें या फिर इस नंबर पर call करें। Alternating voltage V is equal to hundred, नहीं टेन ही है, sine one thousand T minus तीस डिग्री। तो V is equal to V zero sine omega t plus phi, इससे कंपेयर करना होगा। Is applied across a series combination of resistance and inductance. Resistance है तीस ओम, inductance है चालीस मिली हेनरी, यानी कि forty into ten to the power minus three henry. Find the expression for the current flowing through the circuit and calculate the average power consumed in the circuit. ठीक है भाई, तो हमसे मतलब पूछा गया है कि तुम करंट पूरा निकालो इसी टाइप का कुछ, ठीक है, तो निकाल लिया जाएगा। सबसे पहले तो कंपेयर करके ओमेगा ओमेगा निकालें, ओमेगा एल निकालना होगा, बहुत सारे काम है अभी, है ना। तो चलो करते हैं compare. V zero is equal to ten volt and omega is equal to one thousand radian per second, and क्या तीन तीन चीजें हैं, और phi is equal to minus thirty degree. ये पता नहीं काम आएगा कि नहीं आएगा, देख लेंगे बाद में। तो सबसे पहले तो X L is equal to V zero आएगा, तो we zero से आई जीरो आ जाएगा, है ना। X L is equal to omega L, omega कितना है एक हजार, एल कितना है forty into ten to the power minus three. ये ten to the minus three हजार एक दूसरे को खा लेंगे, है ना। एक्सएल क्या है, impedance है ना। एक्सएल क्या है, इम्पीड अरे इंडक्टिव रिएक्टेंस है यार, इंडक्टिव रिएक्टेंस है एक्सएल, ठीक है। और एक्सएल आ गया कितना अपना चालीस, क्या ओम, आर हमें दिया ही हुआ है तीस ओम। अब हम लोग निकालेंगे impedance, impedance यानी Z, Z is equal to R square plus X L square ये होता है। Z is equal to R कितना है थर्टी स्क्वायर, एक्सएल क्या है forty square, Z is equal to तीस और चालीस, इसका पाइथागोरस करेंगे तो कितना होगा तीन चार पाँच, Z आ गया अपना पचास ओम और एक्सएल आ गया अपना तीस ओम। अब हम लोग काम कर सकते हैं इस we zero का इस आई जीरो के साथ, अभी आई जीरो ही निकाल लें, और इस Z के साथ, है ना, ये तीनों अगर मिल जाएं तो एक फॉर्मूला दे देंगे। चलो करते हैं। V zero is equal to I zero into Z। V zero है दस, आई जीरो बताना है, Z है पचास, तो आई जीरो दस बटा पचास, आई जीरो आ गया। आई जीरो को आप लिख सकते हो जीरो पॉइंट टू एम्पियर, ठीक है। तो एक ये रिजल्ट हमारा आ गया, बोर्ड की जगह भी भर गई। अब देखो करंट और उसके बीच में फेज डिफरेंस निकालने की बात आ रही। करंट और वोल्टेज के बीच में अगर हम लोग फेज डिफरेंस निकालेंगे तो गलती मत करना कि फाई को आप थर्टी डिग्री लिख लें। असली बात क्या है, वोल्टेज जो है वो अपना कुछ इनिशियल फेज लेके चल रहा है, ठीक है, जिसको माइनस थर्टी डिग्री यहाँ पे लिखा हुआ है। अब इस वोल्टेज के मतलब इस पूरे आ, के कुछ ऊपर या कुछ नीचे हमारा करंट चल रहा होगा, उसको फेज डिफरेंस कहेंगे, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा कि हाँ यहाँ फेज डिफरेंस थर्टी डिग्री हमें पहले से ही दिया है, ये इस वोल्टेज का इनिशियल फेज है। फिर से बोलना सुनना, इस वोल्टेज का ये इनिशियल फेज है, ठीक है, और ये इनिशियल फेज उससे नलीफाई भी हो सकता है आगे आने वाले करंट से, या उसको बढ़ा भी सकता है, अभी पता नहीं है हमें, है ना। अब हमने क्या माना, करंट और वोल्टेज के बीच के फाई को फेज डिफरेंस, इसको हम लोग फाइव एन बोल चुके हैं, है ना, ये सब तो पता है। ये इनिशियल फेज है, ये असली में फेज डिफरेंस होगा करंट और वोल्टेज की, जिसकी हमें जरूरत है। देखो Z हमारा आ चुका है पचास और R हमें पता है तीस, सब ओम ओम में है, मैं ओम नहीं लिख रहा हूं, जगह नहीं है। और एक्स एल हम लोग निकाल चुके हैं तीस, एक्सएल हम लोग तीस निकाल चुके हैं या चालीस निकाल चुके हैं। एक्सएल तीस गलत लिखा हम लोगों ने। एक्सएल is equal to, एक बार फिर से लिख देते हैं, मैं शायद कैलकुलेट कर चुका हूँ, is equal to omega L forty into ten to the power minus three, और एल ये एल ये लिख दिया, ओमेगा कितना है एक हजार, हाँ ये कर चुका हूं मैं यार, ये आ जाएगा फोर्टी ओम। तो ये यही रिपोर्टिंग में गलत लिखा हुआ है, केवल एक्सएल है चालीस, ठीक है। तो एक्सएल चालीस है, आर तीस है, जेड ये है, तो हम लोग फाई का सब कुछ, कॉस फाई टेन फाई सब कुछ निकाल सकते हैं। तो पहले आ, करना क्या हम लोगों को, हम लोगों को केवल इक्वेशन निकालनी है, बाकी सारे टूल्स हैं, है ना। Tan phi is equal to ये डिवाइडेड बाई ये, X L divided by R. Tan phi is equal to X L होता है चालीस यहाँ पे और आर होता है तीस, तो phi is equal to tan inverse tan inverse four by three, ठीक है। और tan inverse four by three आपको कहीं ना कहीं आंसर में भी दिखाई दे रहा है। फाई निकलते ही हमारा काम अब बनना शुरू हो रहा है। देखो ये फाई आ गया, ठीक है, फिर यानी कि अंदर का काम हो गया, और हमारा आई जीरो आ गया था, यानी कि बाहर का काम हो गया। तो करंट हमारा कैसा दिखाई देगा, करंट हमारा बिल्कुल वोल्टेज से मिलता जुलता दिखाई देगा, थोड़ा फेज डिफरेंस के साथ आएगा। I is equal to I zero sine omega t। अब बोलो प्लस फाई आएगा या माइनस फाई आएगा, है ना। प्लस फाई हम लोग लिख सकते हैं क्योंकि ये हमारा पॉजिटिव में आया है, ठीक है। तो जैसा ये लिखा हुआ है इस ओमेगा टी की जगह इसको पूरा रख देंगे, तो करंट अपना कैसा दिखाई देने लगेगा, आई जीरो साइन, उसको उठाओ यहां रख दो, एक हजार टी माइनस थर्टी डिग्री, और फाई अपना tan inverse four by three, बस करंट अपना लीड करेगा। और वैसे भी अब यहाँ पे वो तो लगा नहीं हुआ है, कैपेसिटर तो लगा नहीं हुआ, तो करंट को पीछे जाने का कोई रास्ता ही नहीं है। तो ये आ गया अपना I is equal to I zero Sine one thousand t minus thirty degree plus phi. मैंने फाइव को सीधे अंदर ही यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अभी एक और काम है, करंट बताना है, वो बता दिया, and the average power consumed in the circuit. ये एग्जाम में आया भी है यार, यूपी बोर्ड दो हज़ार आठ में आया, कठिन सवाल है मेरे हिसाब से, वहीं सोच के कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। Average power P bar is equal to V R M S I R M S cos phi. अब cos phi भी यहीं से चुरा लेंगे अपना, V R M S I R M S. अच्छा इसको भी थोड़ा सा adjustment, V R M S तो हमें पता ही नहीं है, V zero by root two, I zero by root two, cos phi, cos phi क्या हो जाएगा, base divided by hypotenuse, R divided by Z. V zero क्या है, we zero है दस, वहां भी लिखा हुआ है, और आई जीरो क्या है, लो आई जीरो लिखा ही नहीं, आई जीरो है जीरो पॉइंट टू, है ना, बाहर जीरो पॉइंट टू लगा हुआ, ठीक है, जीरो पॉइंट टू और root two root two multiply हो गए, क्या हो गए, टू हो गए। आर क्या है, तीस है, जेड क्या है, पचास है, ये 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 पॉइंट वन पॉइंट वन को खा जाएगा टेन, तो ये वन ही हो जाएगा। तो एक तरीके से थ्री बाई फाइव ही अपनी पावर हो गई। थ्री बाई फाइव को थोड़ा फैंसी तरीके से लिख दें, यानी कि मेहनत कर लें, मेहनत कर लें यानी कि डेसिमल में लिख दें जीरो पॉइंट सिक्स what. क्या है भाई, जीरो पॉइंट सिक्स what. मजा आ रहा है यार। This question is.